आज मैंने बनाया है यह डोर मैट यह मैंने बहुत ही आसन तरीके से बनाया है बहुत ही जल्दी बन के तयार हो जाता है बुलकुल सिंपल सी इसकी जिजान है जो भी बनाना नहीं जानते होंगे फिर भी आप इस छोटी सी वीडियो को देखेंगे तो पूरा डोर मैट बना ल और लेंगे कि इस वाले कलर के जार लू चाहिए कोई भी कलर को आप उसके फंदे डाड़ सकते हैं मगर इसमें दो कलर ही इस्तमाल करेंगे क्योंकि में जिजान ही आपको ऐसी बताने जा रही हूं जो दो कलर से बनेगी देखिए अब इसके फंदे डालेंगे हम एक दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला सोला फंदे मैंने इस वाले कलर के डाले, अब फिर से इस वाले नोट को लगाएंगे, ऐसे, देखो, अब एक, अब इसके फंदे डालेंगे, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ फंदे मैंने इस वाले कलर के डाले, तो अब क्या करेंगे, एक साधा रो लगाएं फिर उसके बाद में मैं आपको बताती हूँ क्या करेंगे साधारो इस तरीके से बनाएंगे सबी फंदों को इसी तरीके से बनाएंगे साधारो इस तरीके से बनाएंगे तो देखिए ये वाला फंदा मैंने उतारा इस वाले फंदे को मैंने इस तरीके से डाला मैं आपको फिर से बता रही हूँ ताकि आप अच्छे से सीख जाएं पहला फंदा उतारेंगे धागे को पीछे की तरफ लेंगे और इस तरीके से ऐसे बना देंगे तो देखिए एक फंदा बढ़ गया हमारा, अब सभी फंदों को हम ऐसे ही बनाएंगे, शुरू बात में एक फंदा उतार के बढ़ाएंगे, अब क्या करेंगे दरकी साइट में देखो, देखो, अब यहां से क्या करेंगे, इस वाले फंदे को इसके उपर रखेंगे, कपड़े की पट्टे को और इसे हम पीछे की तरफ निकाल देएंगे, अब क्या करेंगे ध्यान से देखना, अब हमें इसे बनाना है, इस तरीके से, ऐसे, तो यह हमारे आठ फंदे हैं, हम आठ फंदों को एक एक करके छोड़ेंगे, शुरुवात में यहां से एक एक करके छोड़ेंगे, और आठ फंदों को यहां से एक एक करके छोड़ते जाएंगे और यहां पर मैंने आपको एक फंदा बढ़ा कर दिखाया है इसी तरीके से एक एक फंदा हम बढ़ाएंगे मैं आपको एक वार फिर से बताती हूँ क्या करना है अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब करें अगर आपने मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लिया है तो बहुत बहुत धन्यवाद और और यह जरूर बताना मुझे कि आपको मेरे यह न्यू वीडियो कैसी लगी अगर आपको अच्छी लगी है तो कमेंट करके बताएं अगर आपको अच्छी नहीं लगी है तो भी कमेंट करके बताएं मुझे जब आप कमेंट करते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि जब आप कमेंट में ये लिखते हैं कि मैं ये वाली वीडियो हमने आपकी डोर मैट के देख करके अपने घर पे बना ली है और जो बड़ा हुआ फंदा था उसे भी हम इस तरीके से बना लेंगे इस तरीके से फंदा बढ़ाने से ना तो जाली आएगी और ना कोई दिक्कत होती है बढ़ाते समय फंदा देखो ये वाला फंदा मैंने बना लिया इससे धागे को हम पीछे लेंगे अब यहां से इस वाले फंदे को ऐसे बनाएंगे इससे क्या होगा हमारी किनारी एकदम प्रवपर आएगी और आप क्या करेंगे देखो शुरुबात से फिर से देखो एक फंदा उतारेंगे इस वाले फंदे को पीछे की तरफ करेंगे धागे को फिर ऐसे लेकर और ऐसे बन और इधर की साथ में एक एक करके 8 फंदे छोड़ने हैं, एक एक करके ही छोड़ेंगे, दो दो डवल फंदे नहीं छोड़ेंगे, देखो, अब क्या करेंगे, इसके उपर रखेंगे, इसे पीछे की तरफ निकालेंगे, और फिर से एक फंदा छोड़ देंगे, देखिए, ये वाला फंदा मैंने फिर से चोड़ दिया, तो इसी तरीके से हम 8 फंदे यहाँ पर बढ़ा कर मैं दिखाती हूँ, क्या करना है, तो देखिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ, मैंने फंदे यहाँ से बढ़ा लिये हैं, आपको दिख रहे होंगे, अब देखिए, एक, एक करके मैंने यह सबी फंदों को छोड़ दिया है, देख रहे हैं आपको, एक एक करके सबी फंदों को मैंने यहां से छोड़ दिया है देखो अब क्या करेंगे ध्यान से देखना यहां से डबल फंदा लेंगे एक फंदा उतारेंगे और दूसरे फंदे से डबल लेंगे और बना देंगे पहले हमने बढ़ाए थे अब की बार में हम गठा रहे हैं और इसे बनाते जाएंगे अब क्या करेंगे बोल नीचे वाले फंदे आठ हमने डाले थे वो तो हमने एक-एक करके छोड़े थे अब यहां से देखना के हम दो-दो करके छोड़ेंगे यह देखो पीले कलर के मैंने दो फंदे छोड़ दिये यहीं से दागे को अपनी तरफ लेंगे अब यहां से फिर से बनाएंगे देखो अब ऐसे ही हम एक बार मैंने आपको फंदे गठा कर बता दिए हैं ऐसे ही दूसरी बार फंदे गठाएंगे मैं आपको अभी बताती हूँ और जैसे हमने एक एक करके ये आट फंदे बढ़ाए थे वैसे ही बनाएंगे और एक बार अगर आप इससे बड़ा बनाना चाते हैं तो भी बना सकते हैं 8 फंदों की जगे पर यहाँ पर मैंने 8 फंदे बढ़ाई हैं और आप इस जगे पर 10 फंदे भी बढ़ा सकते हैं 12 फंदे भी बढ़ा सकते हैं अगर जादा बढ़ा बना रहे हैं तो अगर छोटा बना रहे हैं, तो 6 फंदे भी हम बढ़ा शकते हैं, और कम फंदे भी इसमें डाल सकते हैं, यह फंदा हम लास्ट वाला सीधा ही लेंगे, सीधा फंदा ही लेंगे, इस तरीके से, ऐसी, देखो, अब क्या करेंगे, देखो फिर से मैं आपको एक फंदा गठा कर बता रही और एक ये वाला फंदा लेंगे एक ये लेंगे और दोनों को कम कर देंगे तो देखिए इसी तरीके से हमें अभी 6 फंदे और गठाने हैं फिर मैं आपको देखाती हूँ देखिए तो एक फंदा मैं आपको फिर से गठा कर बता रहे हूँ पहला फंदा मैंने इस तरीके से स हैंясी है टो अभ डिलीड हो गई है तो अब क्या करेंगे अब यहां से हम सभी फंदाओ को बनाते जाएंगे जोमने एक एक करके छोड़ दी है उन सभी को पिये वालों को एक कर प्रके शुड़ें नहीं में बना लेंगे यह ढूंस में बनाूख मेल गी अब क्या करेंगे देखो दियान से देखना यहां से इस बारे थागे को इसके उपर रखेंगे इसे पीछे की तरफ निकाल देंगे और यहां से बनाना शुरू करेंगे इन सभी फंदों को भी बना लेंगे यह बना लिए मैंने सभी फंदा अब यहां से क्या करेंगे यहां से भी इन सभी को बना लेंगे देखिए अब इसे हम यहीं से क्या करेंगे ऐसे लेंगे अगर आपके यहां पर यह वाला फंदा बड़ा है तो कुछ भी नहीं करना यह मेरा चूटा हो गया है अब इस वाले फंदे को मैं यहां से लगाऊंगी इसलिए मैंने इसमें लगा दिया है तो देखिए मैंने पट्टी लगा ली है साडी की और एक बात अपने साढी की याट पट्टे से साडी से किसी से भी बनाना चाते है आप इसकी पट्टिया एक जैसी कट करें ताकि हमारा ढ़र्में कहीं मोटा कहीं पतलासन नहीं आएगा देको एक जैसा आएगा कितना सुंदर आरा रहा है यहां यहां से देखो मैं सभी फंदे बना लिए हैं। इसे फंदे को हम सीधा ही बनाएंगे। देखो अब यह मैने बना लिया। पहला फंदा हम बनाएंगे इधर कि शाठ से भि, Fair दूसरे फंदे को भी बनाएंगे। इस वाले कलर से, फिर इसको ऐसे बनाएंगे, फिर इसको इधर की साइट में करके फिर से इस वाले कलर से बनाएंगे, इसे इधर की साइट में करके फिर इससे बनाएंगे, ऐसे ही बनाते जाएंगे, देखे ऐसे ही अंट इस तरीके से करते जाएंगे और बनाते जाएंगे इससे क्या होगा हमारी दिजान बनके आ रही है देखो इस वाली पट्टी को यहाँ पे पकड़ेंगे उठा के नीचे अब इससे बनाएंगे अब इस वाली को पकड़ेंगे फिर इससे बनाएंगे फिर इस वाली को पकड़ेंगे इससे बनाएंगे ऐसे ऐसे ही इन वाले दागों में इन वाले फंदों भी बनाएंगे एक कलर ऐसे एक फंदा फिर एक फंदा इस वाले कलर से देखिए ऐसे फिर इस वाले कलर से फिर इस वाले कलर से यह हम सीधी तरब से जा लेंगे इस वाली जजान को उल्टी तरफ से नहीं डालेंगे उल्ली सीधी तरफ से डारेंगे बस देखिए अब क्या करना है देखिए अब क्या करेंगे इधर की साथ से हमने सीधी तरफ से ये वाली जजान डारी अब यहां से इस से नहीं बनाएंगे इस वाले कलर से बनाएंगे आठ फंदा डाले थे हमने आठ फंदों को अब हम इसी कलर से बनाएंगे इस वाले कलर से ही आठ फंदे बनाएंगे देखिए अब क्या करेंगे द्यान से देखना इस वाले दागे को हम सीधी तरब कर देंगे और अब हम इस वाले दागे को लगाएंगे देखिए इस वाले कलर से सभी को बनाएंगे देखो कितना सुन्दर डोर मैट बन के आएगा यह इसमें आपको मैं दो चार कली बना कर देखाऊंगी और कापी सुन्दर बनेगा इसी तरीके से बनाऊंगी आप इसे उन से साड़ी से दुपटों से किसी से भी बना सकते हैं वाट मैकरम से जो भी आपको अच्छा लगे वैसे डोर मैट को बना लें और लाश्ट वाले फंदे को अब हम सीधा ही लेंगे ऐसे देखिए तो यह हमारे एक कली बन के कम्पलीट हो गई आपको दिख रही होगी अब यहां से जैसे हमने फंदे बढ़ाए थे मैं आपको बताती हूँ एक बार इस वाले फंदे को उतारेंगे और इस धागे को पीछे करेंगे धागा पीछे किया इसे हब हम इस तरीके से बनाएंगे तो देखिए एक फंदा बढ़ गया तो ऐसे ही हमने यह वाली कली बनाई है देखो वैसे ही अपनी दो चार कली बनाकर मैं आपको दिखाती हूँ कापी सुंदर आएगा यह जोर मैं बनने के बाद मैं कुं बनाने में तो इस वाले फंदे को इस तरीके से करेंगे इसे हम पीछे की तरफ से ऐसे लेंगे देखों येवाले कप्ड़ी लिए हैं मैंने कप्ड़े की पथ्टी और एक फंदा बना लेंगे फिर से ऐसे ही और बहुत ही आश्ञनी से ये office जुर्वाली दीजान भी डा जाती है देखो एक फंदा एक फंदा करके लेंगे डवन फंदा नहीं लेंगे नहीं तो हमारी है जिजान खराब हो जाएगी अच्छी नहीं लगेगी देखो कापी सुन्दर आती है न यह वाली जिजान देखो इसे रिके से अब यहां पे ऐसे करेंगे अब इस वाली कलर को बनाएंगे जैसे मैंने आपको बताया था वैसे ही बनाएंगे चाहे आप पूरा डूर मेट बनाओ चाहे आदा बनाओ मगर जिजान एक जैसे ही बनेगी ऐसे ही एक फंदा उस वाली कलर से लेना है एक फंदा उस वाली कलर से लेना है देखो तो यह वाली जिजान बनके तयार हो गई देखो कितनी सुन्दर आई है तो यह मेरी बनके तयार है इधर की साइट से हम जैसे फंदित थे वैसे ही बनाएंगे इस वाली कलर के इस वाली कलर से बनाएंगे और पीले कलर के पीले कलर से बनाएंगे अब देखिए इस वाली कलर को हम क्या करेंगे पीछे की तरफ निकाल देंगे अब इस वाले कलर से बनाएंगे क्योंकि अब हमारे पीले वाला जगए आ गया है ना इसलिए तो पीले कलर के फंदे जो भी है उन्हें हम सभी को इस तरीके से बना लेंगे तो देखिए अब हमारे ये पांच भी कली बन बन बनाना तो अब क्या करेंगे मैं बस इतना ही बड़ा आपको बना कर दिखा रही हूँ काफी बड़ा है ये डोर्मेट पूरा नहीं बना सकती क्योंकि पूरे बनाने में बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी आपकी अच्छ किसी बीडियो से पूरी बीडियो बनाना यानि पूरा जोर्मेट बनाना सीख लें तो देखिए ये वाली दिजान भी मैंने यहां पर बना दी है आपको दीख रही होगी तो इस बीडियो में बस हम इतना ही बना रही है देखिए तो काफी सुन्दर लग रहा है ना तो इस आठ और बनेंगी तो इस तरीके से आप बना लें मैं बस इतना ही बड़ा बना रही हूं अगर आपको इसे पूरा बना कर दिखना है तो आप मुझे कमेंट करके बताएं मैं आपको पूरा बना कर दिखा दूगे